नविश्कार में पुदिक्षा वर्मा इस वक्त आप देख रहे हैं इंगे टेनी फोर्म पे सानल लाइप टीवी तो चलिए रूख करणे इस वक्ती कुछ एहन ख़बरों की वोड़े ख़बरे बिहार से आपको बताते चलिए बिहार में सतरा बंदी कानून को सफल बनाने और शरावियों पर नकेल कस्रों के लिए सिच्छा विभार ने नया फर्मान चारी किया है जिहां को बताते हैं इसके मुताबिक अब राज के सभी सरकारी सिच्छक सरादियों के पहसान करेंगे और इसकी सुचना हुट पात इवा मंदिनिशेद विभाग को देंगे सिच्छा बिभाग के अपार मुख सजियू संदे कुमार्ड बिहार के तमाम डीयों और डीपीयों को पत्र जारी कर इसे अमल में लाने को कहा है जिहां आपको पता देया आदेश तमाम सरकारी सिच्छकों के साथ सिच्छ समितियों को भी दिया गया है सिच्छा विभाग के इस फर्मान के बाद राज का स्टियासी पाराण कर्म है वही मुख्य विपच्छी दल राष्टिय जन्ता दल आरजजेडी के प्रद्वर्ता मित्युन जै तिवारी ने इश्कों तुगल की फर्मान करा देती हुए कहां कि सिच्छा विभाग का यह फैसला हाश्य पत्र और इसे तत्काल वापस लेनी चाहिए जिहां आपको बताते चले उन्हों ने कहा कि बिहार में पहले ही सिच्छकों की कमी है एसे मियद सिच्छक पढ़ाने के बजाए सरावियों को ढूणने में लग जाएंगे तो सिच्छा विभाग के इस फैसले पर कांगरिश ने भी कड़ा प्रहात करते ही कहां कि यह फैसला चरियर जनक है और पार्टी के प्रवक्ता जीत तथा तिवारी ने सवाल उठाय कि जब बिहार में सिच्छक पार्शाला जाने के बजाएं मत सालक खोजने में लगेंगे तो चात्रों की पढ़ाई निखाई कैसे होगी उन्होंने इसे सिच्छा बिभाग का सनकपन भरा फैसला बताते हुए तब काल इसे वाफस लिये जाने की मांग की है वही सिच्छा बिभाग के इस फैसले पर जलता दल यूनाइटेड जेडी यूनित पूर्ड सहमत जदाते हुए कहा कि सिच्छक समाज के हर तमके को जानता है और समझाता है बिहार के तमाम सिच्छक अगर शराब बंदी के इस मुहिम से जुडेंगे तो इसको सफल बनाने में मदद मिलेगी जेडी यू के प्रिवक्ता अफिशे जाने विपच्छी दलों पर पड़टवार करते हुए कहा कि बिहार में विपच्छ चाहता ही नहीं है कि पूर सराबंदी सफल हो जाए वही हाला कि सरकार में सहयोगी बीजेपी ने सधे हुए सब्दों में इसका सम समर्थन करते हुए इशारो इशारो में सवाल भी खड़ा किया है बीजेपी के परवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि सिच्छकों का काम स्कूल में बच्चों को पढ़ाना है कि उन्हें अच्छी सिच्छा मिल सके और उसके अंदर बेतर संशकार पैदा हो सके यदि सि स्कूलों में शराब के सेवन को रोकने के लिए है तो यह स्वागत योग है और इसका समर्थन किया जाना चाहिए